गुड वानिंग क्लास, तोड़े वी बिल अन्रेश्टेंड एमेस वर्ड, बुलेट एंड नम्बरिंग, यू केन यूज द बुलेट एंड नम्बरिंग, उसमें हमें लिस्ट तयार करनी होती है, जिसमें कि हम नम्बर वन तो थी फोर या फिर इस्टार के द्वारा या फिर जिस्ट किसी सिंबल के दवारा उसमें नम्बरिंग करते हैं, तो उसके लिए हम एमेस वर्ड में कमांड यूज कर सकते हैं, बुलेट एंड नम्बरिंग, जिससे कि सिरियल नम्बर अपनी आप एंटमेट के लिए आ जाता है तो हमें बार बार लिस्ट में नंबर डालने की जरत नहीं होती है 1, 2, 3, 4 या फिर A, B, C, D इस तरह से में डालने की जरत नहीं होती है जैसे हम एंटर करते हैं तो नंबरिंग अपने आप एटमेट के लिए आ जाती है इस तहां से इस कमांड के दोर हम ब्लोटेन नंबरिंग यूज कर सकते हैं इससे हम लिस्ट तयार कर सकते हैं इस कमांड से हम जो हमारा करसर होता है उसे हम लेफ्ट या राएट उसकर सकते हैं या फिर उसे हम पीछे कर सकते हैं जो right वाला जो function होता है उस पर click करने से हम उसको cursor को आगे आगे बढ़ा सकते हैं वो एक step आगे चला जाता है जैसे की picture में भी दिखाए दे रहा है उसे हम next उस पर फिर click करेंगे तो एक step को फिर आगे चला जाएगा पर एक step आगे चले जाएगा इस तरह से और एक एक step आगे चलता जाएगा और अगर हम left वाला पिकलिक करते हैं तो एक step वो पीछे आजएगा तो इस तरह से हम उसे cursor को आगे या फिर पीछे उसे कर सकते हैं और जो हम space देते हैं तो space से वो एक ही लेटर का उसमें space आता है उससे बागु टाइमिंग हमारा लग जाता है तो इस command के दोएरा हम उसको एक step आगे कर सकते हैं फिर उसे और आगे कर सकते हैं इस तरह हम उसे आगे बढ़ा सकते हैं जंप करवा सकते हैं और से पीछे भी हम जंप करा सकते हैं नेक्स हैं अंडूइंग मिश्टेक्स सम्टाइम्स यू वांट तो रिजर्व दर लास्ट एक्षन यू परफॉर्म्ड पॉर्थिस यू कैन यूज द अंडू बटन सिमिलेरली यू कैन यूज द रिडू बटन टो रिपीट दे लास्ट एक्षन जब हम कुछ मेंस वर्ड में कुछ हम वर्क करते हैं और हमारे कुछ उसमें मिश्टेक हो जाती है तो फिर हम अंडू कमांड कर देते हैं तो जो हमने लास्ट में कमांड दिये वो कैंसल हो जाती है और हम पीछे जो हमने work किया था था हम उसी पर वापस आ जाते हैं इस तरह हम फिर वापस आ जाते हैं और वो जो हमने उसमें कुछ change किया है वो दुबारा वापस हम उसी position में आ जाते हैं जहांपर हम पहले थे इसी तरह अगर हम इसमें redo command के लिए करते हैं तो जब हम वापस आ जाते हैं undo करके फिर हम वापस फिर वहीं पर चला जाते हैं जो हमने command उसमें दी थी तो इस तरह से undo और redo command दे के हम उसमें back आ सकते हैं या फिर हम फिर फारोड आगे जा सकते हैं इन command के दोबारा हम जो mistake है उसम change कर सकते हैं और फिर अगर उसमें हमें लगता है कि पहले सही था तो हम फिर उसमें दोबारा फिर वापस भी enter कर सकते हैं जिस तरह से इस command को use करके हम उसमें आगे जा सकते हैं या फिर उसे repeat कर सकते हैं तो इस command से हम दोबारा उसी last action को हम last command को हम cancel कर सकते हैं हम उसमें दुबारा वापस जा सकते हैं Spelling and Grammar Check यह command होती Spelling and Grammar Check जब हम MS Word में कोई हम paragraph तैयर करते हैं कुछ उसमें हम matter लिखते हैं और हमें लगा कि इसमें कुछ spelling mistake है या फिर computer उसमें अटमेटिक लिए देखता है spelling उसमें mistake है नहीं है तो अगर उसमें कोई spelling mistake होती है तो वहाँ पर उसके नीचे red color की एक line आ जाती है उससे हमें पता चल जाता है कि इसमें कोई spelling mistake है wavy red lines spelling errors तो हमें wavy grey lines grammatical mistakes अगर उसमें green line आती है तो उसका मतलब है इसमें कुछ grammatical ही कुछ mistake है sentence में कहीं पर कुछ mistake है तो उससे हम देख लेते है और उसे check कर लेते है you can check the spelling and grammar of the entire documents by clicking the spelling and grammar button on review tab तो इस तरह से spelling and grammar command से हम उसमें check कर सकते है कि हमारे कहां पर spelling mistake है और कहां पर हमारी grammatical mistake है और उससे हम फिर check कर लेते है या फिर हम उससे mouse से right click अगर हम करते हैं तो हमारे पास option भी आ जाते है उससे regarding word हमारे पास आ जाते है तो हमें भी वहां से भी हम उससे add कर सकते है और उससे delete करके वहां पर spelling को हम correct भी कर सकते है तो इस तरह से हम spelling and grammar check के द्वारा अपना document से एक कर सकते हैं और उसमें जो mistake है for size में लिया है या फिर हमने उसे laser में लिया है legal में लिया है A3 है तो हमारे page का जो भी size है तो हम वहां से उससे set कर लेते हैं उसका margin हम देख लेते हैं page का margin के हमने क्या रखा है normal है, narrow है wide है या फिर कुछ और हमने size रखा है custom margin भी हम कर सकते हैं उसमें हम custom में जैसे normally जो normal हम लेते हैं तो उसमें एक इंच left, एक इंच right, top और bottom में space उसमें होता है और जब हम custom margin पर click करते हैं तो हमारे पास option आजाता है हम left में कितना margin देना चाहते हैं, right में कितना देना चाहते हैं, top में कितना रखेंगे और हम bottom में कितना margin रखेंगे तो वो सारा मुहाँ पर select कर लेते हैं जो भी हमें margin रखना होता है हम वहाँ सेट कर लेते हैं और फिर ok कर लेते हैं तो वो margin अमारे page में आ जाता है और page orientation में page का orientation देख लेते हैं page हमें portrait रखना है, landscape रखना है किस तरह हमें page रखना है वो भी हम वहाँ सेट कर लेते हैं और हमारा page उसे के according फिर आ जाता है portrait या फिर landscape में तो इस तरह से हम उसका orientation भी चेक कर सकते हैं next है page का size page का size हम उसमें later रख सकते हैं उसमें tabloid रख सकते हैं legal रख सकते हैं A3, A4, A5, B4 इस तरह से उसमें बहुत से size होते हैं तो हम वहाँ से कोई भी size select कर लेते हैं जिसके according में work करना होता है लेकिन normally जो size होता है वो A4 size होता है page का जो कि हम जिस पे हम print out निकालते हैं और जो हम normally ओपिस में, school में या फिर other जगाँ पे जो use होता है तो A4 size huge होता है और A3 जो होता है वो A4 size का double होता है तो अगर हम normal size निकालना चाहते हैं तो हम उसमें A4 size कर लेंगे और उससे थोड़ा सा हम बढ़ा अगर page लेना चाहते हैं तो फिर हम later ले लेते हैं वो उससे A4Size से थोड़ा सा बड़ा होता है लेकिन अगर हमें नॉर्मल रखना है तो हम A4Size सेलेक्ट कर लेंगे तो जो भी मेंटर होगा वह हमारा A4Size में आ जाएगा उसके कोडिंग हमाँ पे वर्क करेंगे और हम प्रिंट आउट हमारा A4Size में आ जाएग इस तरहाँ पेज का पेज सेट अप सेट कर लेते हैं और उसके कोडिंग उस पर वर्क करते हैं ओके क्लास थैंक यू